दोस्तों आज मैं आपको कुछ ऐसा तरीका बतलाने वाला हूं जिससे आप लोग पता कर सकते हो कि आपके डॉग के पेट के अंदर कीड़ा है और इसके वजह से आपके डॉग की उम्र बढ़ जाएगी। अगर वो मरने वाला होगा तो उससे भी वो बच जाएगा और आपका हजारों रुपया बच सकता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वो क्या सिम्टम है जिससे पता चल सके कि आपके डॉग के अंदर कीड़ा हो चुका है और आप उसका सही तरीके से इलाज कर पाओ। दोस्तों इसमें मैंने टोटल 7 सिम्टम्स रखे हैं। सातों सिम्टम्स को आप लोग गौर से देखिएगा, अच्छे तरीके से देखिएगा, तभी आप लोग समझ पाइएगा। चलिए दोस्तों सबसे पहला नंबर पे बात करते हैं कि जो डॉग्स होते हैं वो अनवांटेड थिंग्स खाने लग जाते हैं। अनवांटेड थिंग्स में क्या हो सकता है, बहुत सारे चीज़ होते हैं। जैसे कि कुछ डॉग है जो घास खाने लग जाता है, घास खा करके वो उल्टी करता है। कुछ डॉग ऐसे होते हैं जो कि पत्थर खाने लगता है या फिर मिट्टी खाने लग जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा गलत बात है। बहुत सारे डॉग क्या करते हैं कि वो दूसरे जानवर का पोटी खा सकता है या फिर अपना भी पोटी वो खा सकता है। तो डॉग इस तरीके का एक्टिविटी क्यों करते हैं? सबसे पहला तो घास इसलिए खाते हैं ताकि वो उल्टी कर सके और पेट के अंदर जो कीड़ा है वो उसमें मतलब कि फंस करके बाहर निकल जाए। और ये ज़्यादातर बिल्ली करते हैं या फिर जो स्ट्रीट पर डॉग्स होते हैं वो करते हैं। दोस्तों इसमें खतरा ये भी हो सकता है कि कभी कभी पेट भी कट जाता है, अंदर से ब्लीडिंग भी निकल सकता है। और ये अनवांटेड थिंग्स जो भी खाते हैं इसके वजह से डॉग्स में पॉइजनिंग हो सकती है, डॉग्स की मौत भी हो सकती है। इसलिए घर में रखे हुए हो तो आप लोग कभी भी ये मत सोचिएगा कि ये घास खा रहा है तो ये नेचुरल औषधि है, इसके लिए ये अपना इलाज खुद कर रहा है, ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। आपको अपने घर पे टैबलेट जरूर देना है इसको ठीक करने के लिए। अब दोस्तों ये जो भी अनवांटेड थिंग्स खा रहा है वो इसलिए खाता है क्योंकि इसका दिमाग बार बार स्टिमुलेशन इसको देते रहता है कि जो वॉर्म्स है वो सारा न्यूट्रिशन खा रहा है और साथ ही साथ जो बॉडी में है वो भी खींच रहा है। तो इसके वजह से डॉग्स में बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है न्यूट्रिशन की। तो डॉग्स क्या करता है, न्यूट्रिशन को पूरा करने के लिए कुछ भी खाने लग जाता है, मिट्टी मिले, दूसरे जानवर का पॉटी मिले, कुछ भी मिले। तो अगली बार से ये आप लोग बिल्कुल मत सोचिएगा कि आपका डॉग अगर पॉटी खा रहा है तो आपका डॉग बदमाश हो चुका है। नहीं, आपके डॉग में कुछ ना कुछ बिहेवियर प्रॉब्लम है या फिर उसमें कोई मेडिकल प्रॉब्लम आ गया है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि उसके पेट में केवल और केवल वॉर्म्स ही होगा, यह भी हो सकता है कि उसका खाना सही तरीके से नहीं हो रहा हो, उसको डाइट अच्छा नहीं मिल रहा हो, इसके वजह से भी न्यूट्रिशन की कमी हो सकती है। लेकिन ज़्यादातर वॉर्म्स के वजह से ही न्यूट्रिशन की कमी देखी गई है। दोस्तों इसमें बहुत सारा चीज़ मैंने बताया है आपके इन्फॉर्मेशन के लिए, आपके नॉलेज को इन्हेंस करने के लिए।
इसलिए ये वीडियो को पूरा देखिए। दूसरे नंबर पे आप लोग देखिए, आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आएगा कि लूज मोशन। दोस्तों अगर आपके डॉग के पेट के अंदर वॉर्म्स है तो वो लूज मोशन भी क्रिएट कर सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि नॉर्मली जो लूज मोशन होते हैं इस तरीके के होते हैं। अगर आप लोग गौर से देखोगे तो लूज मोशन में आपको कीड़े भी दिखाई पड़ सकते हैं, चाहे वो कीड़ा इस तरीके का लंबा लंबा भी हो सकता है या फिर खीरे के दाने के आकार का इतना बड़ा हो सकता है, या फिर वो कुछ कितना भी बड़ा आपको दिखाई पड़ सकता है। वॉर्म्स किसी भी टाइप्स के होते हैं, टैप वॉर्म हो सकता है, तो कि हुक वॉर्म हो सकता है, या फिर राउंड वॉर्म्स हो सकते हैं, बहुत सारे टाइप्स के वॉर्म्स होते हैं। तो अगर आपके डॉग्स में लूज मोशन अपने आप होने लग गए हैं और दवाई दे रहे हो फिर भी ठीक नहीं हो रहा, तो उसमें वॉर्म्स हो सकता है। ये चीज़ बड़ा ही ध्यान रखिएगा। खास करके छोटे पपीज़ में ये देखा गया है जो 30 दिन के आसपास का होता है कि वो मेडिसिन चला दिए हैं, प्रोबायोटिक चला दिए हैं, लेकिन ठीक नहीं हो रहा है। चलिए दोस्तों अगले पॉइंट पे हम ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग है दोस्तों, जो वॉर्म्स होते हैं पेट के अंदर का जो वाल है उसको भी काट सकता है और काटने के वजह से कभी कभी ब्लड भी आपको दिखाई पड़ सकता है छोटा छोटा।
दोस्तों बात करते हैं।
अगर आपके डॉग के पोटी में हल्का हल्का ब्लड दिखाई पड़े तो आप लोग ये जरूर सोचिएगा कि इसके पेट में वॉर्म्स हो सकता है। नहीं तो कभी कभी वो नोकीला चीज़ खा ले, लकड़ी वगैरह खा ले तो उसके वजह से भी कटता है। लेकिन आप लोग ये जरूर सोच सकते हो कि उसके पेट में वॉर्म्स है और इसके लिए आप लोग अटेंशन हो जाइए, नहीं तो आने वाले समय में क्या होगा, अभी तो केवल ड्रॉप ड्रॉप आ रहा है। जैसे कि देखिए ये पॉटी है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ कि ये पॉटी है मान करके, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि आपको रेड टाइप का आपको यहाँ पे ब्लड लास्ट में दिखाई पड़ दे या शुरू में दिखाई पड़ दे हल्का सा, तो आप लोग कभी कभी इस चीज़ पे गौर नहीं करोगे, लेकिन आपको गौर करना है। अगर इस चीज़ पे आप गौर नहीं किए तो आने वाले समय में यहाँ पे आप लोग पिक्चर देख रहे हो तो इस टाइप का आपका पोटी डॉग का निकलने लग जाएगा, एकदम लाल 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 लाल। और ऐसा पोटी अगर निकला और ट्रीटमेंट करवाने के लिए आप लोग जाओगे तो कम से कम 4 से 5 दिन तो उसको ड्रिप इन्फ्यूजन होगा, जिसमें एंटीबायोटिक होगा, मल्टीविटामिन होगा, विटामिन सी होगा, क्लॉट होगा, लेकिन इन सभी से कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये हो सकता है कि आपके डॉग्स में वर्म्स हो और इसके वजह से आपको एक्सरे, अल्ट्रासाउंड और इंडोस्कोपिक भी करवाना पड़ सकता है। दोस्तों ये है छोटा चीज लेकिन है बहुत ही ज्यादा डेंजरस थिंग। यहाँ पे इस डॉग को देख सकते हो कि कैसे ब्लड निकल रहा है, ऐसा लग रहा है कि पार्वो हो गया है। 5 दिन ट्रीटमेंट करवाया गया, 10,000 रुपये का खर्चा लग गया, लेकिन डॉग जो है वो बचना मुश्किल हो गया। मात्र एक टैबलेट में ये डॉग खड़ा हो गया और 5 दिन का ट्रीटमेंट पूरा का पूरा फेल हो गया। तो ये वर्म्स के वजह से भी हो सकता है। अगला पॉइंट आप लोग देखिए, चौथे नंबर पे हम लोग आ चुके हैं कि मड इन the आई। दोस्तों बहुत बार आपने देखा होगा कि डॉग के आंख में कांची हो जाता है। कांची वो हल्का सा पीलापन भी हो सकता है दोस्तों देखिए, पेट में जो कीड़ा है उससे कोई डायरेक्टली रिलेशन नहीं है। आंख में जो कीड़ा आ जाता है वो डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, लेकिन ऐसा होता है कि पेट में अगर कीड़ा हो गया तो कीड़ा सारा न्यूट्रिशन खाता है, तो डॉग का इम्यूनिटी कम हो जाता है। इम्यूनिटी कम होने के वजह से क्या होगा कि उसको कई सारे इन्फेक्शन हो सकते हैं। स्किन का इन्फेक्शन हो सकता है, कान का हो सकता है, आँख का हो सकता है, नाक का इन्फेक्शन हो सकता है, उसको ठंडी भी लग सकता है या फिर उसको सर्दी भी हो सकता है। मतलब इम्यून सिस्टम ही उसका कम हो जाएगा। तो इम्यून सिस्टम कम होने की वजह से कभी कभी उसकी आंख में इन्फेक्शन हो जाता है और कभी कभी उसकी आंख में आपको मड देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये मड भी वर्म्स के वजह से हो सकते हैं। अब दोस्तों वर्म्स आने का एक कारण नहीं है, बहुत सारे कारण हो सकते हैं, इसलिए आप लोग कोई दूसरा भी सिम्टम देखिए अपने डॉग में। चलिए मैं आपको पांचवें नंबर पे बता रहा हूँ। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है कमेंट करिए। इस वीडियो का हमारा एम है 5000 लाइक्स का, और साथ ही साथ इस वीडियो को सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी अपने दोस्त को बचा सके। और इसमें हम आपको बहुत सारा चीज़ बता रहे हैं जो आप अपने डॉग का जान बचा सकते हो। दोस्तों आप लोग अपने डॉग का जो दांत के ऊपर का जो मसल है ना, वो मसल देखिए, यहाँ पर आपको मसल दिखाई पड़ रहा होगा। तो वो जो मसल है नेचुरली उसका जो कलर है मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस। दोस्तों नेचुरली जो डॉग का गम्स होता है, गम्स मतलब दांत के ऊपर का जो मसल होता है वो आपको हल्का सा रेड टाइप का दिखाई पड़ेगा, कि हल्का सा रेडिश टाइप का दिखाई पड़ेगा, ठीक है। तो वॉर्म्स आ गए उसके पेट में तो जो ये रेडिश है वो वाइट होता चला जाएगा। आप लोग अपने डॉग का ये ऐसे करके ऊपर करके मसल देखिएगा, अगर ये वाइट वाइट दिखाई पड़ रहा है इसका मतलब है कि उसके पेट के अंदर कीड़ा है, और वो कीड़ा क्या कर रहा है कि सारा न्यूट्रिशन और हीमोग्लोबिन खींच रहा है और डॉग आपका बहुत ज़्यादा बीमार पड़ सकता है। इसलिए इस चीज़ को गौर कर लीजिएगा। और साथ ही साथ जो पप्पीज होते हैं, छोटे पप्पीज या बड़े डॉग्स भी, उसका आँख ऐसे करके देखिएगा तो आँख के अंदर का जो मसल्स है, ये बाहर वाला स्किन का, वो भी रेडनेस में होना चाहिए, लाल में होना चाहिए। हल्का सा कम लाल भी हो तो चलेगा, लेकिन अगर उजलापन में है तो फिर भाई दिक्कत है, आपके डॉग में बहुत ज़्यादा वर्म्स हो चुका है या फिर बहुत ज़्यादा मतलब कि खून की कमी हो गई है, और ये चीज़ दूसरे कारणों के वजह से भी हो सकता है, इसलिए एक बार डॉक्टर से ज़रूर दिखवा लीजिएगा। चलिए दोस्तों हम अगले पॉइंट पे बात करते हैं कि वो है रबिंग बैक। कई बार क्या होता है कि डॉग्स अपना जो बटक होता है, जो पीछे वाला भाग होता है जहां से पट्टी करता है, वो जमीन पे रख लेगा और वो घिसटाते घिसटाते आगे चलेगा। तो बहुत सारे लोग क्या सोचते हैं कि ये वो डांसिंग पोज कर रहा है या फिर कुछ ऐसा कर रहा है, नहीं, ये वर्म्स के वजह से क्या होता है कि डॉग्स का जो बट वाला एरिया है वहाँ पे उसको खुजली होता है, तो खुजली को मिटाने के लिए वो अपना बट रब करते हैं। दोस्तों कभी कभी इंसानों के बट पे भी खुजली होता है अंदर से, अगर आप लोग फील करोगे तो ये भी पिंग वॉर्म के वजह से होता है। तो आप लोग भी अपना जो Deworming है वो टाइम टू टाइम करिए, नहीं तो आपके अंदर भी न्यूट्रिशन की डिफिशियंसी हो सकती है। तो मतलब कि इंसानों के लिए भी मैं इंफॉर्मेशन दे देता हूं ताकि आप लोग को ये काम दे। दोस्तों हमारे चैनल पे ऐसा ही नहीं, बहुत टाइप के वीडियोस आते रहते हैं जो अपने डॉग का अच्छे से ख्याल कर सकते हो, तो वो सारा वीडियोस आपको मिले उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसा ही सब्सक्राइब होगा लाल कलर में, सब्सक्राइब करने का एक भी रुपया नहीं लगता है। और अगर आप लोग फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो कर लीजिए, फॉलो करने का एक भी रुपया नहीं लगता है। दोस्तों ऐसा करके आप लोग अपने स्ट्रीट डॉग को, German shepherd, Doberman, Cane Corso, Saint Bernard, Pavilion, Labrador, golden retriever, dachshund, सारे डॉग्स को बचा सकते हो। एक डॉग के लिए नहीं है, सभी डॉग्स के लिए है। चलिए हम सातवें पॉइंट पे बात करते हैं। लास्ट से सेकंड पॉइंट पर है कि उसका ब्लॉटेड एब्डोमेन हो जाता है। दोस्तों कई बार आप लोग जब छोटा छोटा पप्पी देखते होगे ना तो उसका पेट काफ़ी ज़्यादा फूला हुआ टाइप का लग रहा होगा। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, यहाँ पे गौर से देखिएगा। नॉर्मली जो डॉग होगा ना उसका पेट इस टाइप से होगा, ठीक है, उसका पेट इस टाइप से होगा। ये हो गया उसका पेट, मतलब कि ये हो गया उसका रिब केज और ये हो गया उसका पेट, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक पेट हो गया। तो ये अंदर से नॉर्मली ये छोटा रहता है, ठीक है। लेकिन जिस डॉग के अंदर वॉर्म्स आ जाएंगे उस वॉर्म्स में मतलब उसका पेट क्या होगा कि इस टाइप से फूल जाएगा, इस टाइप से। तो ये हो सकता है कि ये वॉर्म्स के वजह से भी ये फूल गया हो, ठीक है। तो वॉर्म्स क्या करते हैं, स्पेशली राउंड वॉर्म क्या करते हैं कि पेट के अंदर जा करके गैस बना देते हैं, पानी बना देते हैं, जिसकी वजह से वो फूल जाता है। तो ये चीज़ भी आप लोग को देखना है और एक बार डॉक्टर से दिखा करके उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट और प्रॉपर डायग्नोसिस करवा लेना है। दोस्तों जितना भी चीज़ मैं बता रहा हूँ ये सब इन्फॉर्मेशन के लिए है, आपके एजुकेशन को बढ़ाने के लिए है, क्योंकि यहाँ पर मैं बहुत सारी चीज़ को जानता हूँ और बहुत सारी चीज़ मैं आपको बताऊँगा तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लीजिएगा। जानकारी के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कई बार लीवर फेल के वजह से भी होता है, कई बार डॉग्स में बहुत ज़्यादा गैस बन गया उसके वजह से भी होता है, कई बार वाटर रिटेंशन हो गया है पेट में उसके वजह से। मैं आपको कंफ्यूज करना नहीं चाहता हूँ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि कभी कभी वॉर्म्स के वजह से होते हैं। अगर आपको ऐसा दिखे तो डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट ना हो इसलिए आप लोग डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए, या फिर बेसिक प्रॉब्लम है तो आप लोग मेरे से भी बात कर सकते हो। एक बहुत ही नॉमिनल सा फी है जिससे मेरा भी सपोर्ट हो जाएगा और आप लोग का भी हेल्प मिल जाएगा, कंफ्यूजन दूर हो पाएगा। मैं आपको प्रॉपर गाइड कर दूंगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से पेमेंट करके आप लोग मेरे से हेल्प ले सकते हो। सबसे लास्ट पॉइंट में मैं ख़त्म करना चाहूँगा और आप लोग को बताना चाहूँगा कि उसका वेट भी लॉस हो सकता है। बहुत सारे डॉग का क्या होता है कि वेट कम होता चला जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि भाई साहब ये वेट कम क्यों हो रहा है, और ये वर्म्स के वजह से भी हो सकता है। दोस्तों कभी कभी आपका डॉग लेस एक्टिव दिखाई पड़ता होगा, ठीक ठाक खेल तो रहा है, कूद रहा है, कोई डॉग्स में प्रॉब्लम भी नहीं दिख रहे हैं, लेकिन वो आजकल सुस्त टाइप का लग रहा है। सबसे पहले तो उसका बुखार आप लोग चेक कर लीजिए, बुखार नहीं है, सब कुछ ठीक है तो गम्स उठा करके देख लीजिए कि गम्स में मतलब कि ये वाइटिस तो नहीं हो गया, पॉटी कैसा कर रहा है, तो आप लोग सस्पेक्ट कर सकते हो कि उसमें वर्म्स हो सकते हैं, डॉक्टर से जरूर दिखवा लीजिएगा। उसके बाद क्या हो सकता है कि पुअर कोट कंडीशन, मतलब कि जो कोट है वो आपको चमकदार पहले होगा, कम चमकदार हो जाएगा, बाल भी झड़ने लग जाएगा, उसमें स्किन प्रॉब्लम देखने के लिए भी मिल जाए।
हो सकता है कि आपको जाएगा।
तो ऐसा ही एक नहीं, और भी बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिससे आप पता कर सकते हो कि आपके डॉग्स में वर्म्स हैं। वो मैं आपको अगले चैप्टर में बताऊंगा, तो वो भी चैप्टर आपको मिल सकता है। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसा ही सब्सक्राइब होगा। हमारा ये Pomtoy Anurag फैमिली 1 मिलियन का बहुत जल्द होने वाला है, इसलिए 1 मिलियन आप लोग जल्दी से जल्दी पूरा करिए और अपने बेस्ट फ्रेंड और बेस्ट रिलेटिव को ये वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि वो भी अपने डॉग को बचा सके और ये सब सिम्टम्स गौर कर सके। दोस्तों हम लोग मिलते हैं ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।